नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। बात करते हैं कक्षा 6-7 विषय हिंदी कार्यपत्रक 36 की। यहाँ पे सूक्ष्म अवलोकन कर लिखवाने से संबंधित है। यहाँ पे दो चित्र दिए गए हैं, इसमें बहुत सारे अंतर हैं। आपको दोनों को देखना अच्छी तरह से कि क्या क्या अंतर है उसको आपको नोट करना है। जैसे कि ऊपर वाले चित्र में आप देख रहे होंगे, यहाँ पे लड़का पेंटिंग बना रहा है, फिर नीचे वाले में पेंटिंग अलग तरह की दिख रही होगी। तो इस तरह से आपको प्रत्येक बारीकी से एक एक चित्र को आप देख सकते हैं और पता करेंगे कि दोनों चित्रों में कितने अंतर हैं। इनको आप नोटबुक में लिख सकते हैं। यहाँ पे कोई लिखने के लिए खाली जगह नहीं दी गई है। बात करते हैं कार्यपत्रक 37 की। 37 में विराम चिन्हों की पहचान कर पाने से संबंधित है। पहले प्रश्न में 4 विराम चिन्ह दिए गए हैं, इसको प्रश्नवाचक बोलते हैं। ये विस्मयादिबोधक होता है, ये पूर्ण विराम होता है और ये अल्प विराम होता है। तो इसका प्रयोग करने के लिए वाक्य इस तरह से बन जाएगा, क्या तुम आज बाजार जाओगे, प्रश्नवाचक चिन्ह इस तरह से लगाएंगे। फिर वह कितना सुंदर चित्र बनाया है, तो यहाँ पे ये विस्मयादिबोधक हो गया। पवन एक शरारती लड़का है, ये हो गया पूर्ण विराम। और यहाँ राम, श्याम और राधा, तो यहाँ राम के बाद अल्प विराम का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से ये वाक्य बन जाएंगे। दूसरे प्रश्न में आपको उचित विराम चिन्ह लगाना है, तो यहाँ हो जाएगा प्रश्नवाचक, यहाँ अल्प विराम का प्रयोग करेंगे और यहाँ पूर्ण विराम लगाएंगे, यहाँ पूर्ण विराम लगाएंगे और यहाँ पे हो जाएगा बीच में अल्प विराम तेल और चीनी के पास में, और यहाँ हो जाएगा पूर्ण विराम। इस तरह से लिखने के उपरांत नीचे जाएंगे, नीचे यहाँ लगाया हुआ है, जैसे ये विस्मयादिबोधक होगा, ये प्रश्नवाचक होगा, ये पूर्ण विराम होगा और ये अल्प विराम होगा। इस तरह से लिखने के बाद अगली वर्कशीट पे बढ़ते हैं। बात करते हैं कार्यपत्रक 38 की। 38 में आपके सामने अलग अलग तरह के काम करने वाले कुछ पद नाम दिए गए हैं, इनके बारे में लिखना है। जैसे सैनिक क्या करता है, सैनिक हमारे देश की सुरक्षा करते हैं, वे सर्दी गर्मी और वर्षा में भी अपने कर्तव्य पर डटे रहते हैं। किसान क्या कार्य करता है, खेतों में अनु अनुत्पादन का कार्य करता है, जिसे अन्नदाता भी कहते हैं। वैज्ञानिक देश की उन्नति और प्रगति के लिए नए नए आविष्कार करते हैं, जिससे नई तकनीक का लाभ हमें मिलता है। दर्जी सिलाई का कार्य करता है, जो सिलाई मशीन या हाथ से कपड़े सिलने का कार्य करता है। फिर दूसरे प्रश्न में आपको कुछ ऐसे ही अलग अलग काम करने वालों के बारे में चर्चा करनी जो आपके आसपास पाए जाते हो। जैसे हमने लिखा है, सुनार सोने चांदी के आभूषण बनाने का कार्य करते हैं, सुतार जो लकड़ी से फर्नीचर बनाने का कार्य करते हैं, लोहार लोहे से औजार और अन्य सामग्री का निर्माण करते हैं, कुम्हार जो मिट्टी से बर्तन खिलौने या मटके का निर्माण करते हैं। इस तरह से आप कोई भी लिख सकते हैं। बात करते हैं वर्कशीट नंबर 39 की। कार्यपत्रक 39 में आपके सामने दो एक शब्द दिया गया जिसके दो दो अर्थ अलग लिखने अनेकार्थी शब्द है, यानी जिन शब्दों से एक से अधिक अर्थ निकलते हैं उनको अनेकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे हार के दो अर्थ होते हैं, पराजय और माला। इसी तरह आगे भी आपको जैसे उत्तर का जवाब भी होता है और एक दिशा भी होती है। तो इसका वाक्य प्रयोग आपको इस तरह से करना कि अध्यापक के प्रश्न पूछने पर राम ने उत्तर दिया। एक दिशा के तौर पर प्रयोग करें तो ध्रुव तारा उत्तर दिशा में दिखाई देता है।
फिर इसी तरह लाल का मतलब पुत्र या बेटा भी होता है और रंग भी होता है। यशोदा अपने लाल से बहुत प्रेम करती थी, इस ये बन जाएगा, ये मिर्च लाल रंग की है, इस तरह से बन जाएगा। फिर आम के ऊपर यानी साधारण व्यक्ति और फल का नाम भी है, तो महंगाई का असर आम लोगों पे पड़ता है, मुझे आम खाना बहुत पसंद है, इस तरह से बना सकते हैं। अर्थ का मतलब होता है मतलब और धन दोनों होता है, तो इस तरह से वाक्य प्रयोग करेंगे। फिर भाव का मतलब मूल्य या संवेदना होता है, दोनों का अलग अलग वाक्य प्रयोग करेंगे। फिर व्यंजन का मतलब पकवान भी होता है और एक वर्ण का प्रकार भी है, तो दोनों का वाक्य प्रयोग करेंगे। फिर हल का मतलब समाधान और एक औजार भी होता है, दोनों का वाक्य प्रयोग करेंगे अलग अलग। वार का मतलब दिवस और हमला भी होता है, तो दोनों का वाक्य प्रयोग अलग अलग करेंगे। तो इस तरह से Worksheet नंबर पे कार्य करेंगे। फिर बात करते हैं Worksheet नंबर 40 की। 40 में एक गद्यांश दिया गया है जिसको पढ़ना है, नीचे क्या क्या बदलाव हुआ है वो आपको लिखना है। जैसे स्कूल में क्या बदलाव हुए हैं, तो जैसे बड़े बड़े कक्ष बन गए, बैठने के लिए टेबल कुर्सी व्यवस्था होगी, प्रयोगशाला में नए यंत्र आते हैं, कंप्यूटर लैब लग गई है, नई नई प्रोजेक्टर तकनीक से अब शिक्षण कार्य होता है, बहुत सारे परिवर्तन हुए। गांव में सीनियर सेकेंडरी स्कूलें बन गई है, चौड़ी चौड़ी सड़कें बन गई, साधनों की अधिकता हो गई है, पानी की बड़ी टंकियों का निर्माण होता है, नल की व्यवस्था हो गई घरों तक, घर में पक्का मकान बन गया, आधुनिक सामान आ गए जैसे फ्रिज है, कूलर है, टीवी है, वॉशिंग मशीन आदि। तो ये ये बदलाव हुए हैं। फिर यदि ऐसा कोई दोस्त है जो आपसे बात नहीं करता है तो आपसे बात करने के लिए क्या करते हैं, तो उस दोस्त से हर गतिविधि में आप आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं जिससे वो हमें से बात करे। तो इस तरह से अपना कोई भी प्रयास जो करते हैं आप लिख सकते हैं। फिर बात करते हैं अगले आकलन नंबर छः की। छः नंबर आकलन में आपको पहले ऊपर गद्यांश दिया जिसको पढ़ना है, नीचे ऑब्जेक्टिव ओसीआर आधारित सवाल है उस पर टिक लगाना। जैसे हमारी ऐतिहासिक गौरव है, सांस्कृतिक धरोहर, हमारी सांस्कृतिक विरासत विश्व की सबसे समृद्ध। तीसरे में सांस्कृतिक विरासत हमें जोड़े रखती है अपने पूर्वजों से। सांस्कृतिक शब्द में संस्कृति धन एक दोनों एक प्रत्यय लगने से बनाया सांस्कृतिक, तो संस्कृति धन एक हो जाएगा। फिर हमारी सांस्कृतिक विरासत में कौन कौन सी चीज़ें समाहित है, तो हो जाएगा स्मारक है, महल है, बावड़ियाँ, मकबरे, मंदिर, त्यौहार, लोक नृत्य, संगीत और कलाएँ। फिर सांस्कृतिक विरासत हमारे लिए महत्वपूर्ण कैसे हैं? सांस्कृतिक विरासत हमें अपने पूर्वजों से जोड़े रखती है, ये हमारे क्रमिक विकास की कहानी है कहती है, जो कि हमारी मूल जड़ों का कार्य करती है। फिर सातवें में क्रमिक विकास को कौन बयां करता है, तो सांस्कृतिक धरोहर ही हमारे क्रमिक विकास को बयां करता है। फिर अगले में तीन विराम चिन्ह दिए गए, जैसे पहला प्रश्नवाचक है, दूसरा अल्प विराम है, तीसरा विस्मयादिबोधक है। तीनों का इसी तरह वाक्य प्रयोग करेंगे। फिर नौवें प्रश्न में आपके अध्यापक और कुमार क्या कार्य करते हैं वो लिखेंगे, तो पढ़ाने का कार्य और ये मिट्टी से बर्तन बनाने का कार्य करते हैं। फिर आम और हल के दो अर्थ होते हैं वो लिखने हैं, वही वापस यहाँ पे दौरान हुआ है, जैसे सामान्य व्यक्ति हो गया, एक फल का नाम हो गया, समाधान हो गया और औजार हो गया। फिर इसी तरह वाक्य प्रयोग करेंगे इसका भी और वापस लिखेंगे। तो इस तरह से आप आकलन नंबर छः तक कार्य कर सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।